देखिए, upsc के एग्जाम में हो या स्टेट पीसीएस के एग्जाम में हो, CSAT की अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका हो गई है। जब CSAT का आंदोलन चला था तब CSAT को 33% क्वालिफाइंग नेचर का किया गया, लेकिन अब 33% लाना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती बन चुकी है। हिंदी माध्यम में बच्चे मेंस की तैयारी बहुत शानदार किए हुए बैठे हुए हैं, लेकिन CSAT उनके लिए एक बड़ा चैलेंज बन चुका है। और CSAT चैलेंज इसलिए है क्योंकि CSAT पे आप टाइम ही कितना देते हैं, आप CSAT की तैयारी करते ही नहीं है। CSAT को आप सबसे हल्के में लेते हैं क्योंकि आपको लगता है कि मात्र 33% ही तो लाना है, 33% तो ऐसे ही आ जाएंगे, यूं ही आ जाएंगे। आप जीएस में ही पूरा 2 साल व्यतीत कर देते हैं और जब एग्जाम नजदीक आता है तब आपको अचानक CSAT की याद आती है और फिर पेपर में जाके धराशायी हो जाते हैं। पिछले कुछ समय से देखा गया है कि CSAT के पेपर की स्थिति बहुत ज़्यादा गंभीर हो चुकी है। बच्चे जब CSAT का पेपर दे करके निकलते हैं तो ये तो कहते हैं कि सर जीएस तो बहुत अच्छा गया है, पर CSAT में इस बार हम रह जाएंगे। तो मैं आप सभी के साथ जुड़ रहा हूं CSAT की समस्या का संपूर्ण समाधान लेकर के, ठीक है। आप सभी को CSAT की क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं। वैसे जो CSAT का हमारा कंप्लीट बैच है, इस बैच में जो है आपको मैथ की, रीजनिंग की क्लासेस सारी मिलेंगी, लेकिन मैं आपको CSAT का जो हिंदी कंप्रीहेंशन वाला सेगमेंट है, गद्यांश वाला सेगमेंट है, बोधगम्यता वाला सेगमेंट है, उसको बहुत अच्छे से कवर कराने वाला हूं। अब देखो, जो बोधगम्यता है वो केवल और केवल CSAT में नहीं आती। कंप्रीहेंशन केवल CSAT की विषय वस्तु नहीं है। जो आपका रीडिंग स्किल है वो केवल CSAT तक सीमित नहीं है। CSAT के अलावा वो आपका हिंदी का यदि कोई पेपर है तो हिंदी में भी बोधगम्यता आता है, ठीक है। क्वालिफाइंग नेचर का पेपर जो आपका हिंदी का upsc में होता है या स्टेट पीसीएस में हिंदी का एक सेपरेट पेपर ही होता है, तो वहां पे गद्यांश पूछ लेते हैं, बोधगम्यता पूछ लेते हैं, कंप्रीहेंशन आपका आता है। तो पहले मैं आपका कंप्रीहेंशन वाला सेगमेंट दूंगा, लेकिन उससे पहले एक बार हम प्रारंभिक परीक्षा के CSAT के Syllabus को देखेंगे। आप सभी से मेरा आग्रह है कि आप लोग भी CSAT के एक बार Syllabus को समझें। Syllabus को समझने भर से बात नहीं बनेगी, हमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को भी देखना पड़ेगा। और पेपर अब इतने आसान नहीं आ रहे हैं, पेपर का स्तर बहुत अच्छा हो रहा है। आपको जितना काम बोधगम्यता में करना है उतना ही काम आपको मैथ में करना है, रीजनिंग में करना है, क्योंकि मैथ, रीजनिंग और बोधगम्यता यानी कंप्रीहेंशन, ये तीनों निर्णायक हैं। यदि तीनों आपके अच्छे हैं, क्योंकि upsc में अच्छा खासा वेटेज है कंप्रीहेंशन का, स्टेट पीसीएस में भी कंप्रीहेंशन से क्वेश्चन होते हैं, और यदि आप कंप्रीहेंशन का रीडिंग स्किल आपका अच्छा है, थोड़ा अभ्यास कर लेते हैं, तो निश्चित तौर पे आपके लिए CSAT आसान हो जाएगा, 33% के करीब आप पहुंच सकते हैं। लेकिन बोधगम्यता आपका गड़बड़ हुआ तो फिर आपका कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है।
बोधगम्यता में एक चैलेंज ये भी है कि शत प्रतिशत क्वेश्चन सही नहीं होते हैं, क्योंकि आयोग की जब आंसर की आती है तब पाते हैं कि वही क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन कुछ और निकल रहा है। अब लेवल भी बदलता जा रहा है। तो ऐसे में CSAT को लेकर के अभी बहुत लंबे समय से एक जो है बच्चों के द्वारा एक जो है एक संघर्ष भी चल रहा है। लगातार जो है आयोग को कई सारे प्रतिवेदन, ट्वीट और एक लंबा जो है धरातल के स्तर पर भी बच्चे जो है कई सारे धरने में बैठे हुए हैं। और एक लंबा ये, क्योंकि CSAT अब इतना कठिन बना दिया गया, पता नहीं आयोग की क्या मंशा है कि कैट के बच्चे ही लेने हैं, आईआईटी के बच्चे ही लेने हैं या आईआईएम के बच्चे लेने हैं। देखो एक चीज समझिए, आप अभ्यास नहीं करते इसलिए आपका CSAT कमजोर है। जिनका CSAT निकल रहा है उन्होंने अभ्यास किया है, आपकी भी कमी है। यदि आप एक भी दिन नहीं पढ़ के जाओगे कोई भी चीज को, आप सोचोगे एग्जाम वाले दिन ही पढ़ना है, तो फिर कहां बात बनेगी। इसलिए CSAT पे थोड़ा सा आप भी इसको गंभीरता पूर्वक लो। क्यों गंभीरता पूर्वक लो? देखो जीएस को आपको पता है जीएस की कट ऑफ कितनी जा रही है अभी, है ना। यदि मैं ias की बात करूं तो 100 में 88 कट ऑफ जा रही है। स्टेट पीसीएस में भी देख लीजिए कितनी कट ऑफ है, 50% चाहे या 50% से थोड़ा कम या थोड़ा ज्यादा, इतनी कट ऑफ है आपकी, 50% के आसपास रहती है। कभी 48 हो गई, 46 हो गई, कभी यही जाकर के 60 हो जाती है। तो 50 टू 60 के बीच में वेरिएशन चलता रहता है आपका, ठीक है। जीएस की कट ऑफ का तैयारी कितना करते हो, 100%। CSAT में लाना है 33%, तैयारी कितने कर रहे हो, 33% की ही। कैसे आ पाएगा भाई, जब 100% तैयारी आप जीएस में करते हो तो आपके नंबर कितने आते हैं, 50%। कट ऑफ में आप देख लीजिए। और यहां पर आप शत प्रतिशत तो वहां पे भी नहीं पाते। यहां पे आप सोच रहे हैं 33% क्वालिफाइंग है तो एक काम करते हैं 33% ही तैयारी कर लेते हैं, इसलिए आप फेल हो जाते हो, आप पूरे क्वेश्चन नहीं कर पाते हो। तो इसलिए अब आप सभी को CSAT को लेकर गंभीर हो जाना है। CSAT पे यदि आप काम नहीं करेंगे तो फिर बात नहीं बनेगी, फिर आपका सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ एक दीवा स्वप्न रह जाएगा। तो मैं यहां पे एक बार पहले आपको CSAT के पाठ्यक्रम से रूबरू कराऊंगा और मैं आप सभी के से अपेक्षा करके रखूंगा कि आप सभी बच्चे जितने भी हैं अपने अपने, मैं ias का यहाँ पे syllabus दिखा रहा हूं, स्टेट पीसीएस का syllabus काफी हद तक मैचिंग है, लेकिन जहां पर भी नहीं है तो एक बार CSAT के पेपर को देखिएगा जरूर, syllabus को। देखिए CSAT आपका प्रश्न पत्र 2 है समान अध्ययन का, प्रीलिम्स में आता है, 200 अंकों का आता है और 2 घंटे की अवधि रखता है। bpsc में CSAT नहीं है, bpsc में क्या है, वहां पे जो है 10 नंबर की मैथ आती है मात्र, ठीक है, और फिर मेंस में पूछ लेता है। तो bpsc का अलग है मामला, bpsc के मामले को यहाँ पे नहीं रखेंगे, बट ओवरऑल मैथ तो वहां भी बच्चों को पढ़नी ही है ना। तो और वहां पे हिंदी का एक पूरा क्वालिफाइंग पेपर है, हिंदी का एक क्वालिफाइंग पेपर है, वो भी आपको क्वालिफाई करना है। तो देखिए क्या क्या है CSAT के पेपर में। एक तो आपका बोधगम्यता है, देखिए आप लोग हाँ एक बार ध्यान से समझिएगा, एक बार देखिए पढ़ाई पे ध्यान दीजिए सभी लोग। अभी क्लास में जो क्लास चल रही है क्लास पे बात करिए, बाद में आपके यदि कोई भी डाउट होते हैं किसी के तो मैं डाउट क्लियर कर दूंगा। देखिए एक तो आपका बोधगम्यता, यही आपका कंप्रीहेंशन वाला सेगमेंट है, ठीक है, बोधगम्यता या कंप्रीहेंशन वाला सेगमेंट है आपका ये, ठीक है। अब देखो CSAT में ये मत सोचिए कि इंग्लिश में ये अच्छा है, इंग्लिश में वो अच्छा है। पहले आप अपने दिल में हाथ रख के बोलिए कि क्या आप कितना काम किया आपने CSAT में, बता दो। अपने मन से दिल में हाथ रख के बोलिए कि भाई CSAT में मैंने इतना काम किया है सर और मेरा नहीं हुआ, काम ही नहीं किया, मैथ लगानी ही नहीं है, रीजनिंग लगानी ही नहीं है, है ना, कंप्रीहेंशन कभी सॉल्व करना ही नहीं है, इंटरपर्सनल स्किल कभी समझना ही नहीं है, डिसीजन मेकिंग से जुड़े हुए क्वेश्चन देखने ही नहीं है, ठीक है, तो कैसे हो पाएगा? नहीं होगा ना भाई, पॉसिबल ही नहीं। तो इसलिए एक बार समझिएगा, एक तो आपका ये कंप्रीहेंशन है, इसमें हिंदी के गद्यांश पूछे जाते हैं, उन गद्यांश के प्रश्न दिए जाते हैं, उन प्रश्नों को हल करना होता है। वो बच्चों को बहुत आसान लगता है, लेकिन upsc के जब आप देखोगे ना, आसानी खत्म हो जाएगी आपकी। एक क्वेश्चन, एक पूरे पैराग्राफ से एक क्वेश्चन पूछता है और पूरा का पूरा विश्लेषणात्मक होता है, तथ्यात्मक बहुत कम होता है, फैक्चुअल बहुत कम। स्टेट पीएससी में तो थोड़ा लेवल कम है, बट upsc का लेवल अपग्रेड हो गया है, इसलिए इसमें लगभग आपके upsc की बात करूं तो 25 से 28 क्वेश्चन तक इसमें पूछता है। क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, सोचो कितना बड़ा वेटेज है इसका। कभी-कभी सरप्राइज भी कर देता है, पिछली बार जो है 21 क्वेश्चन ही आए थे इससे, बट आप मानिए तब भी 20 से प्लस तो क्वेश्चन आ ही रहे हैं आपके, तो एक बड़ा वेटेज है इसका, ठीक है। इसके बाद आपका दूसरा जो है अंतर्वैयक्तिक कौशल, है ना, इसी को हम क्या है संचार कौशल, इंटरपर्सनल स्किल या फिर आपका कम्युनिकेशन स्किल, कम्युनिकेशन स्किल या इंटरपर्सनल स्किल आईपीएस, ये आपका एक टॉपिक है, एक कम्युनिकेशन स्किल है। यहां पर भी कुछ क्वेश्चन आपके तार्किक तौर पे ऐसे होते हैं, ठीक है, जिनसे आपके जो है इंटरपर्सनल स्किल को चेक किया जाता है। कुछ केस स्टडी टाइप में, कुछ आपको सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन, जहां से आपके अंतर्वैयक्तिक क्षमता को आंका जा सके। एक प्रशासक होने के नाते आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होना चाहिए और इंटरपर्सनल स्किल आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, तो उसको लेकर के पूरा सेगमेंट है। इसके बाद आपका तार्किक कौशल और विश्लेषणात्मक क्षमता, ठीक है। अब तार्किक कौशल एक तरीके से रीजनिंग वाला, तर्क मतलब रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी, इसमें कोडिंग डिकोडिंग जैसे क्वेश्चन आते हैं आपके, सदृश्यता के क्वेश्चन आते हैं, दिशा परीक्षण के क्वेश्चन आते हैं, तार्किक वेन डायग्राम पूछता है, है ना, जो है आपका क्रम व्यवस्था, ब्लड रिलेशन आपका पूछता है, न्याय निगमन पूछता है। इसके अलावा आपका घड़ी, कैलेंडर, तार्किक पहेलियां, घन से क्वेश्चन, घनाभ से क्वेश्चन, पासा से क्वेश्चन, कागज से क्वेश्चन, ठीक है, कागज कागज मोड़ना, कागज काटना, चित्र समस्याएं, दर्पण से क्वेश्चन, जल प्रतिबिंब से क्वेश्चन, संख्याओं से क्वेश्चन, ऐसे करके कई सारे टॉपिक से क्वेश्चन यहाँ पे सीधे पूछे जाते हैं आपके, ठीक है, ये वाले सेगमेंट से। इसका syllabus बहुत बड़ा है, पूरा रीजनिंग का सेगमेंट है और ये पूरा जो कंप्लीट CSAT का बैच है उसमें कवर कराया गया है पूरा सेगमेंट, ऐश्वर्या अग्रवाल सर ने पढ़ाया है, ठीक है। इसके बाद आपका चौथा टॉपिक है निर्णय लेना और समस्या समाधान। ये आपका डिसीजन मेकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग को लेकर के पूरा का पूरा टॉपिक है। इसमें भी अब क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, बट ओवरऑल इसमें क्या होता है, जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्वेश्चन में चारों ऑप्शन सही होते हैं, ये समझ लीजिए, इसमें सारे के सारे ऑप्शन सही हैं और इसमें एक वेटेज भी होता है आपके क्वेश्चन का, ये भी ध्यान रखिएगा। वेटेज के आधार पे जो है आपसे जो है कई बार की, जैसे आपने ए ऑप्शन मतलब उसका बिल्कुल एग्जैक्ट ऑप्शन सही है मान लीजिए, तो उसमें आपको पूरे नंबर मिलेंगे, लेकिन यदि आप बी ऑप्शन लगाएंगे तो भी आपको कुछ नंबर मिलेंगे, है ना। ऐसे भी क्वेश्चन आपके डिसीजन मेकिंग और जो है प्रॉब्लम सॉल्विंग के होते हैं, शायद आप में से कुछ लोगों को ना पता हो, ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा पहले समझ लीजिए। इसके बाद है आपका सामान्य मानसिक योग्यता, ठीक है, इससे क्वेश्चन आते हैं। और फिर आपका ये मैथ से जुड़े हुए क्वेश्चन, आधारभूत संख्यन से जुड़े हुए, उसके संबंध में जितनी भी चीजें दसवीं स्तर के आपके क्वेश्चन आते हैं, जैसे संख्या पद्धति हो गई, घातांक हो गया, करणी हो गया, सरलीकरण हो गया, जो है महत्तम समापवर्तक, लघुत्तम समापवर्तक, औसत हो गया आपका, प्रतिशत हो गया, लाभ हानि हो गया, सब अनुपात समानुपात हो गया, मिश्रण हो गया, साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज हो गया, समय कार्य और दूरी हो गया, ठीक है, बीज गणित से जुड़े हुए क्वेश्चन आते हैं, कई बार समानांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी से क्वेश्चन आ जाते हैं, क्रमचय संचय से क्वेश्चन आ जाते हैं, प्रायिकता से आ जाते हैं, समुच्चय सिद्धांत, सेट थ्योरी से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, कुछ ज्यामिति से, कोऑर्डिनेट से क्वेश्चन आ जाते हैं, क्षेत्रमिति से आ जाते हैं, ट्रिग्नोमेट्री से आ जाते हैं, हाइट एंड डिस्टेंस से आ जाते हैं, कोऑर्डिनेट से, निर्देशांक ज्यामिति से आ जाते हैं, सांख्यिकी से आ जाते हैं। तो मतलब आप सोचिए कि ये वाला सेक्शन बहुत, जो बच्चे जो बीए किए हुए हैं, जिन्होंने कभी मैथ पढ़ी नहीं है, तो सोचो उनके लिए कितना बड़ा ये आफत है ये वाला सेक्शन। और मेंटल एबिलिटी, ये तार्किक क्षमता वाला, ये भी आसान नहीं है। तार्किक क्षमता वाला जो सेगमेंट है ना, ये भी अपने आप में बहुत बड़ा वेटेज है इसका, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। इतना आसान होता तो शायद फिर CSAT में ये हालत नहीं होती बच्चों की। और ये सब एक ही तरीका मुझे पता है कि आप अभ्यास करोगे तो आने लग जाएगा। आप पहले एक प्रण ले लो कि हम अभ्यास करेंगे, ठीक है। और एक आपका ये आंकड़ों से जुड़ा हुआ टॉपिक है जिसमें चार्ट है, ग्राफ है, तालिका है, आंकड़ों को समझना है, तो ये सारा खेल अभ्यास का है। एक बुक बता दूंगा आप लोगों को, बाकी आप बैच जुड़ जाइएगा या फिर ये टॉपिक्स आप कहीं से भी पढ़ लेते हैं, आप उससे करिएगा। मैं आपको जो शुरुआत करूंगा, पहले बोधगम्यता पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। कंप्रीहेंशन से आपकी शुरुआत करूंगा, कंप्रीहेंशन को आपको समझाने का प्रयास करूंगा कि कंप्रीहेंशन कैसे आपको जो है एक तरीके से आपकी मानसिक एनालिटिकल पावर को किस तरीके से बढ़ाता है, कैसे इससे आकलन किया जाता है, कंप्रीहेंशन, ठीक है। भाषा को लेकर आपकी कितनी समझ है, तो आपका कंप्रीहेंशन से क्या होता है, एक मानसिक दर्शन होता है कि आपके अंदर क्या एबिलिटी है किसी चीज को पढ़ करके। देखो प्रशासन में जब जाओगे वहां पे फाइलें पढ़नी है आपको, और एक एक दिन में दस दस बीस बीस पचास पचास फाइलें आपको देखनी होती हैं, साइन करना होता है। तो यदि आपका कंप्रीहेंशन अच्छा नहीं है तो आप निश्चित तौर पे उन फाइलों को पढ़ने में कितना समय लगा दोगे, या फिर आपने यदि साइन कर दिए, कुछ भी कर दिया, तो एक प्रशासक के तौर पे आपका रीडिंग कंप्रीहेंशन बहुत अच्छा होना चाहिए। हिंदी को आप बहुत अच्छे से समझ पाए, कैसे किसी भी चीज को पढ़ने के बाद उसके संपूर्ण अर्थों को निकाल पाए, उसकी सटीक समाधान कर पाए, सटीक प्रश्नों को देख पाए, ठीक है। ये आपके अंदर कौशल होना चाहिए। आपको हिंदी के शब्दों को समझना चाहिए, आपको जो है उनके अर्थों को समझना चाहिए, आपको उनको इंटरलिंक करना आना चाहिए, आपको उनका विश्लेषण करना आना चाहिए, आपको उनका मूल्यांकन करना आना चाहिए। ये योग्यता जब तक आप में नहीं होगी तब तक आप जो है कंप्रीहेंशन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। मैं आप सभी को यही सब सिखाऊंगा कि कैसे एक रीडिंग कंप्रीहेंशन को पढ़ते हैं, पढ़ करके उससे कीवर्ड कैसे हम निकालते हैं और कैसे उनको इंटरलिंक करके आंसर को निकालते हैं। तो upsc का लेवल काफी अपग्रेड हो चुका है और ऐसे में हम समझने का प्रयास करेंगे सभी चीजों को, ठीक है। अब इसके लिए मैं आपको कुछ टास्क भी दूंगा, जैसे कि आपको कुछ किताबें दूंगा कि भाई आप अपने अध्ययन का दायरा बढ़ाइए, कुछ पढ़िए। नेशनल, जैसे कोई एक अखबार बता दिया कि अखबार का संपादकीय पढ़िए और इसको समझने का प्रयास करिए, ठीक है। न्यूज़पेपर का जो संपादकीय वाला पेज है, यदि आप उसे पढ़ेंगे आपका रीडिंग स्किल बहुत अच्छा होता है उससे। फिर उसको पढ़ने के बाद उसका विश्लेषण करिए, उसका आलोचनात्मक क्षमता, उसको क्रिटिसाइज करिए, कई बार अपने खुद के व्यू पॉइंट डेवलप करिए। तो न्यूज़पेपर का हम सहारा लेंगे, उसके परिच्छेदों को यहाँ पे कुछ सॉल्व भी कराऊंगा, कुछ आप लोगों को भी दूंगा टास्क के तौर पे कि इनको पढ़ के आप जो है प्रैक्टिस करिए। सारा खेल अभ्यास का है, देखो अभ्यास नहीं करोगे कोई फायदा नहीं होगी, ठीक है। और एक चीज समझना है, हमें याद नहीं करना कि आप पूरा उसको याद कर डालो, आपको पढ़ते हुए उसको धीरे धीरे समझना है, बस समझने की कोशिश करना, रटने की कोशिश नहीं करना है, क्योंकि जो कंप्रीहेंशन होता है वो समझ का परीक्षण है, स्मरण का परीक्षण नहीं है कि आपका स्मरण कराया जा रहा है उससे, आपकी समझ कितनी बन रही है उसको पढ़ने के बाद, इसका परीक्षण होता है, ठीक है। तो बहुत सारे लेख आते रहते हैं, जैसे योजना कुरुक्षेत्र दो पत्रिकाएं आपकी आती हैं, ठीक है, मंत्रा मंत्रालयों के जर्नल आते हैं, प्रकाशन विभाग के द्वारा बहुत सारे निकाले जाते हैं। एक आपकी वो पुस्तक आती है, क्या नाम है उसका, इंडिया ईयर बुक, है ना, बहुत सारे अच्छे साहित्य आते हैं, कुछ भी पढ़िए। तो उसको हम अब जब पढ़ेंगे, बुक्स पढ़ते हो आप इतना सारा, तो जब आप पढ़ेंगे तो अब उसको पढ़ने का नजरिया बदलना है, वही चीज मैं आपको रीडिंग स्किल में सिखाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। मैंने रीडिंग स्किल को लेकर आपको बहुत सारे सेशन पहले भी लिए हैं, आप लोगों को ऑफलाइन में, ऑनलाइन में। एक मेरा पढ़ें कैसे करके सेशन था जिसमें मैंने आपको बताया था कि पढ़ने के नज़रिए में बदलाव करिए, आप अपनी मनोवैज्ञानिक समस्याओं से उबरिए, वो चीज़ें मैंने आपको बताई थी, है ना।
तो उन सब पे भी काम करेंगे यहाँ पे। तो बहुत बेसिक टू एडवांस लेवल का हमारा पूरा का पूरा कंप्रीहेंशन का वर्क चलेगा, ठीक है। तो रीडिंग कंप्रीहेंशन के लिए आप लोग तैयार रहिएगा। अगले वीक से मैं आपको प्रॉपर रीडिंग कंप्रीहेंशन को लेकर के बेसिक क्लासेस आपकी शुरू कर दूंगा और आप सभी लोग एक एक क्लास को करते जाइएगा। रीडिंग कंप्रीहेंशन को लेकर आपका कोई भी डर खत्म कर दीजिएगा, मैं आपके साथ हूं। कंप्रीहेंशन की आने वाली 10 से 15 क्लास में आप रीडिंग का, लेकिन अभ्यास नहीं करोगे कोई फायदा नहीं है। देखो सारा का सारा मामला वहीं पे बिगड़ जाएगा जब आप अभ्यास नहीं करोगे। यदि आपने अभ्यास कर दिया, मेरा साथ दे दिया, तो मैं आपको कंप्रीहेंशन में बेहतर कर दूंगा। यदि मैंने आपको बोला कि इस सप्ताह 10 कंप्रीहेंशन करके आना, तो आप 10 कंप्रीहेंशन की प्रैक्टिस करोगे। यदि प्रैक्टिस नहीं करोगे कुछ नहीं हो सकता बच्चों। कोई भी भाषण सुन लो, किसी भी क्लास को कर लो, ये पूरा का पूरा खेल आपका है। कोई ऐसा नहीं कि मैं प्रॉपर कोई ऐसी ट्रिक दे दूंगा आपको, सारा मामला अभ्यास का है। आज मेरा रीडिंग कंप्रीहेंशन अच्छा है तो इसका पीछे कारण यही है कि मैं डेली बुक्स पढ़ता हूं और वो रीडिंग कंप्रीहेंशन के हिसाब से एक समझ विकसित की है, तो वो एक रीजन होता है। कोई भी शिक्षक होता है, कोई भी पर्सन होता है, तो पढ़ने की रणनीतियां, ठीक है, पढ़ना किसी भी परीक्षा का सबसे महत्वपूर्ण जो है एक मुद्दा है, प्रशासन का सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है, इसलिए आपको इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। देखो CSAT के लिए मैं आपको बुक एक ही सजेस्ट करूंगा, ठीक है, खासकर ias वाले बच्चे, जितने भी ias वाले बच्चे हैं, upsc वाले, upsc वाले बच्चों को टाटा मैग्रा हिल की एक बुक आती है, टीएमएच की एक बुक आती है, ठीक है, जीएस मैनुअल, जीएस पेपर 2, इसकी लिंक मैंने आपको दे दिया azad ias academy में, ठीक है। बाकी आजाद पब्लिकेशन में वीडियो आपका नई वाली बुक जो इसकी आ जाएगी 2023 एडिशन, एडिशन बदलता रहता है, पुराना भी आपके पास है वो भी चलेगा, ठीक है, क्योंकि हमें प्रैक्टिस ही तो करनी है। नए यदि आपको देखना है पेपर देख लीजिए जो CSAT के पेपर पूछे गए हैं। तो एक तो बुक आपको लेना है तो टीएमएच की आती है जीएस मैनुअल, ठीक है, थोड़ा सा मोटी किताब है, हल्की महंगी भी है ये किताब, ऐसा नहीं कि महंगी नहीं है, बट एक किताब में आपका पूरा upsc का syllabus कवर हो जाता है। यूपीपीसीएस वाले बच्चों को घटना चक्र पढ़ना चाहिए, घटना चक्र में चीजें मिल जाएंगी आपको। bpsc वाले बच्चों के लिए आरएस अग्रवाल या उसमें मैथ वैथ के जो सेगमेंट होते हैं उनको वहां पे पढ़ना है। बट रीडिंग कंप्रीहेंशन जहां पर भी है वहां पे आप मेरी क्लास कर लेंगे, इनफ रहेगा। बस अभ्यास के लिए जो मैं आपको बताऊंगा तो वो आप अभ्यास वहां से कर लेना। आप अभ्यास करिएगा, मैं न्यूज़पेपर का भी आपको टास्क दे करके जाऊंगा पूरे सप्ताह भर के, और बाद में आऊंगा तो टास्क आपसे मांगूंगा भी कि भाई आप अपने टास्क दिखाओ, आपने किए नहीं किए, ठीक है ना। हाँ ठीक है, बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। तो अगले सप्ताह से प्रॉपर हमारी कंप्रीहेंशन की क्लास स्टार्ट होगी, इसमें कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, हर चीज को बहुत समग्रता से और बहुत ही बहुत ही मतलब ऐसा पढ़ेंगे आप परिच्छेद, आपको मजा आने लग जाएगा। आप भी कहेंगे पहले तो मैं आपको पढ़ने का जो आपके दिमाग में एक गंदगी भरी हुई है ना, आप भूल रहे हो, आप भूल रहे हो, आप भूल रहे हो, पहले वो खत्म करूंगा। आप जो भी पढ़ोगे उसमें कॉन्फिडेंस आने लग जाएगा।
ठीक है ना, ध्यान से समझिएगा इस बात को। तो आप सभी के लिए जो है कंप्रीहेंशन की क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं मैं। साप्ताहिक स्तर पे आपकी क्लास सप्ताह में एक क्लास रहा करेगी। बाकी टास्क ऐसा नहीं कि एक साथ टास्क जो देता रहूं, हर क्लास में टास्क दे करके जाऊंगा, आप उनको करते रहेगा। ठीक है, चलिए। और जो हमारा CSAT का बैच है उसमें मैथ और रीजनिंग की क्लासेस ऐश्वर्या अग्रवाल के द्वारा कराई गई है, सर के द्वारा। तो पूरा कंप्लीट उन्होंने इसी मतलब यही टॉपिक सारे किए हैं, जितने टॉपिक आपके CSAT में आयोग पूछ रहा है या आ रहे हैं, तो सारे टॉपिक वहां पे कवर है। तो आप लोग एक बार उसे जरूर देख लीजिएगा। हाँ बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। तो अब अगले सप्ताह के लिए तैयार रहिएगा आप लोग। CSAT की अलग से एक बुक बना लीजिएगा और कंप्रीहेंशन को लेकर के आपकी एक अभ्यास वाली रीडिंग स्किल अभ्यास आपका स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, कभी किसी चीज को कैसे पढ़ते हैं, लाइन टू लाइन ये सब चीजें सिखाऊंगा, कैसे अंडरलाइन करते हैं, कैसे चीजों को लेकर के चलते हैं, ये सब पे हमारी एक व्यापक कार्य योजना रहेगी। ठीक है, तो बोधगम्यता के लिए, कंप्रीहेंशन के लिए आप लोग मेरे साथ अब तैयार हो चुके हैं। ठीक है, पूरी आशा है और रहिएगा आप साथ में जरूर।